Hello friend, welcome to the channel Solution. GPAT, NIPER, Pharmacist, Drug Inspector exclusive series में आपका स्वागत है। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे toxicities information on some common alcohol poisoning. आज का जो पॉइजनिंग है वो स्पेसिफिकली रिलेटेड करेगा आपके Alcohol Poisoning के रिस्पेक्ट में। इसके पहले हमने टॉक्सिकोलॉजी से संबंधित कई इंपॉर्टेंट Video डिस्कस किया है GPAT से रिलेटेड। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा Video. इसमें हम देखेंगे कि Ethanol का कौन सा टाइप और उसका कौन सा toxic लेवल, क्या उसका मेटाबोलाइट है और उसका क्या ट्रीटमेंट है जो कि पॉइजनिंग के रिस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो टाइप ऑफ alcohol है वह है Ethanol. Ethanol इसका toxic लेवल कितना होता है? ये होता है 9 से 12 एम एल पर के जी। यहाँ पे जो है वो body weight से है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, ये आपका body weight के अकॉर्डिंगली है, जिसके रिस्पेक्ट में आप बात करेंगे वहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिएगा। इसका टॉक्सिक मेटाबोलाइट्स क्या है, पहले तो ये समझ लो कि मेटाबोलाइट मतलब क्या है। जब कभी भी कोई भी प्रोडक्ट एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होता है तो वो जो कन्वर्ट हुआ है वो उसका मेटाबोलाइट है। अब ये मेटाबोलाइट की प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसा उसका नेचर होगा। तो इस Ethanol का जो मेटाबोलाइट है जो कि टॉक्सिक इन नेचर होगा वह है आपका फॉर्मेल्डिहाइड। ये हमने Ethanol एंड डाइसल्फ्यूरॉन के केस में भी पढ़ा हुआ था। ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक कंडीशन है। अब इसके प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए आप कौन सा ट्रीटमेंट मेथड फॉलो करोगे? हम यूज़ करेंगे फोमेपिजोल, ये भी ड्रग का नाम है तो आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा जो alcohol है वह है इथिलीन ग्लाइकोल। इसका लेवल कितना होगा ताकि वो कहलाए कि हाँ भाई टॉक्सिसिटी डेवलप हुई है, 1 टू 1.5 एम एल पर के जी। यहाँ भी केजी के हिसाब से ही है। इसका टॉक्सिक मेटाबोलाइट क्या है? टॉक्सिक मेटाबोलाइट है ग्लाइकोलिक एसिड। ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जब आप मेटाबोलाइट के रिस्पेक्ट में बात करते हो तो। इसका ट्रीटमेंट क्या है? इसका ट्रीटमेंट है हीमोडायलिसिस एंड फोमीपिजोल। ये तो पहले भी आया हुआ था, इस केस में भी आप देख रहे हैं फोमीपिजोल आया हुआ है। तो हीमोडायलिसिस मतलब एक ब्लड प्यूरिफिकेशन करने का तरीका है, डायलिसिस इसको सिंपली बोला जाता है। नेक्स्ट हमारा alcohol का टाइप है isoipropyle alcohol. इसका toxic लेवल कितना है? 2 से 4 एम एल पर के जी। इसका टॉक्सिक मेटाबोलाइट कौन सा है? isoipropyle alcohol. ये सब चीज़ें आपके GPAT जैसे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि भाई toxic लेवल कितना हो सकता है। ना केवल GPAT बल्कि अगर आप Pharmacist एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो तो भी आपको ये चीज़ें जानकारी में रखनी चाहिए। तो हो गया हमारा isoipropyle alcohol का toxic metabolite isoipropyle alcohol. इसका ट्रीटमेंट क्या है? इंट्रावीनस हाइड्रेशन, बस आपको हाइड्रेशन प्रोवाइड करना है, इसका ट्रीटमेंट मेथोडोलॉजी है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा methanol. ये बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसे हम जहरीली शराब भी कई बार बोलते हैं। इसका डोज क्या है? मोर देन 0.1 एम एल पर के जी। देखिए कितना कम क्वांटिटी में भी ये आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसका जो टॉक्सिक मेटाबोलाइट है वह है formic acid, which is dangerous in nature. ये आप याद रखिए। ये लास्ट वाला जो methanol का केस है इसे आपको याद रखना चाहिए। इसका ट्रीटमेंट क्या है? हीमोडायलिसिस, Ethanol और फोमीपिजोल। फोमीपिजोल कई बार आया है और methanol का पॉइजनिंग का ट्रीटमेंट आपका Ethanol भी है, ये आप इसको याद रखिएगा।
तो छोटा सा था आज का वीडियो, और आज के इस वीडियो को बनाने के लिए हमने यूज़ किया है text book of pharmacology by Prasanna R Bhandari, जो कि थीम मेडिकल पब्लिशर के द्वारा पब्लिश किया गया है। और उस किताब में से पेज नंबर 59 को रिफर करके हमने ये टेबल बनाया हुआ है। इसके लिए हमने एक स्पेशल परमिशन लिया है इस टेबल को यूज़ करने के लिए, ताकि आपके लिए GPAT से संबंधित जितने भी जानकारी है इस बुक में वह आपके लिए लेकर के आ सकें। इस बुक से संबंधित और भी वीडियोस डिस्क्रिप्शन में अगर आप देखना चाहें तो वहां से देख सकते हैं कि इस बुक का डेमो क्या है, इसके सैंपल कॉपीज़ क्या क्या हैं, और वो आप जो भी जानकारी चाहिए इस बुक से रिलेटेड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So at last, thank you so much for watching इस वीडियो। नमस्कार, टेक केयर।